Hello everyone, welcome to study point. Study point YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में आज हम UPPCS PRE 2018 और VDO EXAM 2018 के लिए उत्तर प्रदेश से पूछे गए कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और ये PART 3, 3 है। इससे पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 को डिस्कस किया जा चुका है, उसमें 15-15 क्वेश्चन थे। इस पार्ट में 20 क्वेश्चंस होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करने से पहले अगर अभी तक आपने स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। क्वेश्चन है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? प्रतिशत पूछा गया है। चार ऑप्शन दिए गए, पहला है मिर्ज़ापुर, दूसरा है सोनभद्र, तीसरा है खीरी और चौथा है बिजनौर। तुम्हारा सही आंसर होगा सोनभद्र। और ये क्वेश्चन पीसीएस प्री 2010 में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जनजाति में हिंदुओं जैसा वर्ण विभाजन है? चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है थारू, दूसरा है बुक्सा, तीसरा है पनिका और चौथा है खरवार। तो सही आंसर होगा Buksa. Option B is a correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है बनरावत, दूसरा है थारू, तीसरा है सहरिया और चौथा है धुरिया। और ये क्वेश्चन 2008 की परीक्षा में पूछा गया है, तो इसका सही आंसर होगा Tharu. Option B is a correct answer. Next question है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नक्षत्रशाला कहाँ पर स्थित है? और ये पीसीएस की मुख्य परीक्षा 2015 में पूछा गया है। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है रामपुर, दूसरा है लखनऊ, तीसरा है इलाहाबाद और चौथा है गोरखपुर। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नक्षत्रशाला स्थित है रामपुर में। Option A is a correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क स्थापित है। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है आगरा, दूसरा है वाराणसी, तीसरा है लखनऊ और चौथा है गोरखपुर। और ये क्वेश्चन UPPCS मेंस 2014 में पूछा गया है। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा Lucknow. Option C is a correct answer. Next question है, निम्न में से किसके उत्पादन का केंद्र मेरठ है? चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है जूते चप्पल के, दूसरा है खेल के सामान के लिए, तीसरा है मिट्टी के बर्तन और चौथा है रबड़ के उत्पाद। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा मेरठ प्रसिद्ध है खेल के सामान को बनाने के लिए। और ये प्रश्न 2013 की परीक्षा में पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में चमड़ा उद्योग का प्रमुख केंद्र है। 2013 में प्रश्न पूछा गया है। चार ऑप्शन दिया गया है, आगरा और कानपुर, आगरा इलाहाबाद, कानपुर इलाहाबाद और कानपुर मेरठ। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा चमड़ा उद्योग के प्रमुख केंद्र हैं आगरा और कानपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार की आय का सबसे बड़ा भाग आता है। 2014 में पूछा गया प्रश्न है। चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है केंद्रीय एक्साइज ड्यूटी के हिस्से से, दूसरा है भूमि राजस्व से, तीसरा है व्यापार कर से और चौथा है पंजीकरण शुल्क से। और हमारा सही आंसर हो जाएगा व्यापार कर से। Option C is a correct answer. Next question है, उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। 2009 के क्वेश्चन नौ के पेपर में पूछा गया प्रश्न है ये। पहला ऑप्शन है झांसी, दूसरा है कानपुर, तीसरा है लखनऊ और चौथा है वाराणसी। हमारा सही आंसर हो जाएगा Jhansi. Option A is a correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज है। 2008 में आया प्रश्न है ये। पहला ऑप्शन है तांबा एवं ग्रेफाइट, दूसरा है लाइमस्टोन तथा डोलोमाइट, तीसरा है रॉक फॉस्फेट तथा डोलोमाइट और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज है रॉक फॉस्फेट एंड डोलोमाइट। अगला प्रश्न है, प्रदेश का सबसे बड़ा, सॉरी, प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार है। चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है महावीर स्वामी वन्य जीव विहार जो कि ललितपुर में है, दूसरा है रानीपुर वन्य जीव विहार जो कि बांदा में है, तीसरा है चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार जो कि चंदौली में है और चौथा है कतरनिया घाट वन्य जीव विहार जो कि बहराइच में है। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार है ये है महावीर स्वामी वन्य जीव विहार। ये पूछा जाता है कहाँ पर है, तो ये है ललितपुर में। आप इन सबको भी याद कर लीजिएगा और ये देख लीजिएगा कि ये कहाँ पर है, ये स्थान याद कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। फिलहाल हमारा सही आंसर है option A is a correct answer. Next question है, रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है। 2009 की परीक्षा में पूछा गया है प्रश्न है ये। चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है बेतवा नदी पर, दूसरा है केन नदी पर, तीसरा है रहिंद, रिहंद नदी पर और चौथा है टोस नदी पर। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा बेतवा नदी पर। Option A is a correct answer. Next question है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिंचाई नलकूपों से होती है। ये भी प्रश्न पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा नलकूपों से सिंचाई कहाँ पर होती है, तो इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा नलकूपों से सिंचाई सिंचाई होती है। बट इस क्वेश्चन में पूछा गया है भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है। फिर से क्वेश्चन रिपीटेड है, तो ये क्वेश्चन और भी परीक्षा में कई बार पूछा गया है। तो चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है मध्य प्रदेश, दूसरा है बिहार, तीसरा है राजस्थान और चौथा है उत्तर प्रदेश। तो इसमें आंसर हो जाएगा जैसा कि मैंने बताया उत्तर प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? पूछा गया प्रश्न है ये। पहला है घाघरा, दूसरा है गंडक, तीसरा है राप्ती और चौथा है सरयू। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा Rapti. Option C is a correct answer. Next question है, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? पूछा गया क्वेश्चन है 2004 में। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है गंगा, दूसरा है यमुना, तीसरा है ब्रह्मपुत्र और चौथा है नर्मदा। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा गंगा। आप लोग के लिए एक क्वेश्चन है, आप लोग को कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि उत्तर प्रदेश में प्रयोग होने वाली भाषा कौन सी है। पहली तो है हिंदी, आपको बताना है कि दूसरी भाषा कौन सी है और उसको ये दर्जा कब दिया गया था। कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। उत्तर प्रदेश में यूज यो, प्रयोग की जाने वाली भाषा कौन सी है। पहली तो है हिंदी, दूसरी आपको बताना है और किस साल इसको दर्जा दिया गया था कानूनी, ये भी आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसके उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? चार ऑप्शन दिया गया, पहला है राजस्थान, दूसरा है पंजाब, तीसरा है हरियाणा, चौथा इनमें से कोई नहीं। और ये प्रश्न 2015 की परीक्षा में पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है वो राज्य है पंजाब। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है और पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी चंडीगढ़ है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय स्थित है। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है आगरा में, दूसरा है झांसी, तीसरा इलाहाबाद, चौथा गोरखपुर। दो हज़ार पन दो हज़ार पाँच की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है ये, तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा Allahabad. Option C is a correct answer. अगला प्रश्न है, कल्प योजना संबंधित है। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है प्राथमिक शिक्षा से, दूसरा है माध्यमिक शिक्षा से, तीसरा है उच्च शिक्षा से और चौथा है प्राविधिक शिक्षा से। और ये पीसीएस मेंस 2011 में पूछा गया प्रश्न है। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा कल्प योजना संबंधित है प्राथमिक शिक्षा से। Option A is a correct answer. Next question है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? 2003 में मेंस में UPPCS की मेंस में पूछा गया प्रश्न है। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला है एनी बेसेंट, दूसरा है लॉर्ड हार्डिंग, तीसरा है मदन मोहन मालवीय, तीसरा है चौथा है विभूति नारायण सिंह। हमारा सही आंसर हो जाएगा पंडित मदन मोहन मालवीय। बीसवां क्वेश्चन है और आखिरी प्रश्न है ये, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी भूमिका निभाई थी? UPPCS 2002 में पूछा गया प्रश्न है। चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है ब्रज भाषा, दूसरा है अवधी, तीसरा है खड़ी बोली और चौथा है भोजपुरी। तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा खड़ी बोली। Option C is the correct answer. तो ये कुछ यूपी से संबंधित 20 प्रश्न थे, PART 3 था ये। इससे पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 में 15-15 क्वेश्चन अपलोड किए जा चुके हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। Thank you so much for watching.